dream11 में rank 1 लेके आना चाहते हो, लेकिन आप लोग उसके पीछे एफर्ट क्या कर रहे हो? देखो, सपना तो हर कोई देखता है rank 1 लाने का, क्योंकि प्राइस ही इतना अट्रैक्टिव है, 1 करोड़ 2 करोड़। लेकिन आप लोग उसके पीछे एफर्ट कितना लगा रहे हो, क्या स्ट्रेटेजीज लगा रहे हो, क्या लॉजिक लगा रहे हो, इस चीज़ पे कभी आपने ध्यान दिया है? नहीं दिया ना। तभी तो ऐसा होता है कि हम लोग 49 का 1 करोड़ का सपना देखते हैं, लेकिन बाद में सोचते हैं हमारे जो 49 है वही वापस आ जाए। तो यही रीज़न है इसके पीछे कि आप लोग कॉमन मिस्टेक बार बार कर रहे हो एंड उसको रियलाइज़ नहीं कर पा रहे हो कि गलतियां मैं क्या कर रहा हूँ। इसलिए मैंने लिखा है हमेशा हारोगे अगर आप लोग ये गलतियां बार बार करोगे तो। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से आप पहले तो क्या गलतियां कर रहे हो, उस गलतियों को किस तरीके से आप इंप्रूव कर सकते हो, एंड फिर देखना विद प्रूफ बात करेंगे, आपका रैंक डेफिनेटली सुधरेगा। ठीक है, विद प्रूफ बात करेंगे। तो वीडियो में बहुत सारी मेहनत लगी है, मेरे को 2 दिन लगा है ये सारी रिसर्च करने में, डेटा कलेक्ट करने में, पीडीएफ बनाने में। ठीक है, तो प्लीज़ लाइक से शुरुआत करना, प्लस कोशिश करना चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कोशिश क्या कर ही देना यार, क्योंकि आपको ऐसे ऐसे फैंटेसी मैचेस की वीडियो यहाँ मिलती है जो कोई नहीं देता, अंडररेटेड मैचेस की वीडियोज स्पेशली, जिसके लिए हम फेमस हैं, और वहाँ पर भी आपको मिनी ग्रैंड लीग तक जिताएँ, ठीक है, विद प्रूफ। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे मैचेस की फैंटेसी वीडियोज़ भी देखने के लिए। ठीक है, ये वीडियो बहुत काम की है, देखोगे तो आप लोगों को विद प्रूफ सारी चीज़ें देखने मिलेंगी। प्रूफ मैं क्यों दिखा रहा हूँ, वैसे मैं बिलीव नहीं करता हूँ। ये देखो यहाँ पे वन एक लाख तीस हज़ार है, यहाँ पे दो लाख पचहत्तर हज़ार है, यहाँ पे 4 लाख है। तो मैं प्रूफ ये इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि देखो लोग ना आजकल कहेंगे आपका rank 1 नहीं आया, आप हमारी क्या मिस्टेक बताओगे, तो ये वाली चीज़ है। लेकिन देखो हमारे बताए हुए टिप्स को फॉलो करके हमारे यूजर्स ने भी अच्छा किया, हमने भी अच्छा किया। ये तो पिक्चर का ट्रेलर भी नहीं है, अगर आपको पूरी पिक्चर देखनी है यानी प्रूफ्स के पिक्चर्स देखनी है, आप हमारे जो टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और ट्विटर पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देख लो। अब मैं आपको वही प्रूफ्स दिखाता रहूँगा तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, कोई फ़ायदा नहीं है। और मैं बिलीव भी नहीं करता हूँ प्रूफ दिखाने पर ज़्यादा, क्योंकि आपको पता है मैंने अपनी लाइफ में देखो फैंटेसी खेलना 2016 में स्टार्ट किया था जब मैं कॉलेज में था, ठीक है। और अब मैं जब मैं वीडियोस बना रहा हूँ 2024, यानी 8 साल हो गए। 2017 में मैंने एक चैनल बनाया था, 60,000 सब्सक्राइबर हुए, वो चैनल डिलीट। अब डिलीट ही हुआ, कुछ प्रॉब्लम्स आ गई, नया चैनल बनाया 2018 में, अब जाके मेरे यहाँ 5 लाख सब्सक्राइबर हुए। लेकिन ये 5 लाख हवाबाजी पे नहीं हुए, ये जो 5 लाख हुए हैं मैंने अपनी ऑडियंस को हमेशा लॉयल और लॉजिकल एनालिसिस दिया है। अगर आप मुझे फॉलो करते हैं लॉन्ग टाइम से तो आपको पता होगा, कोई हवाबाजी नहीं। अदरवाइज मैंने अपनी लाइफ में क्या क्या अचीव किया अगर मैं वो बताने बैठा शायद मेरे भी आज 2 मिलियन हो चुके होते। क्योंकि वो चीज़ देखो मैं क्यों बिलीव नहीं करता हूँ, मैंने अपनी लाइफ में क्या अचीव किया, घर, गाड़ी, सोना सब कुछ अचीव किया, लेकिन क्या मैं वो दिखाऊंगा आपको उससे कोई बेनिफिट है? लॉजिकली सोचो क्या बेनिफिट है आपका। बस आप मुझे देख के कहोगे अच्छा लगेगा आपको, मेरा पैसा देख के आपको अच्छा लगेगा, लेकिन अगर मैं आपको बताऊंगा कि मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा, वो स्ट्रगल वाली लाइफ, ठीक है, और मैं वो क्या चीज़ें मैंने की, क्या चीज़ें फॉलो की कि मैं यहाँ तक पहुँचा, तो आप कुछ सीखोगे। मेरा पैसा देख के आप क्या सीख पाओगे? बस आपको अच्छा लगेगा कि यार ये बंदे ने बहुत स्ट्रगल के आगे पहुँच गया। तो यार मैं इसलिए बिलीव नहीं करता हूँ क्योंकि उससे आपका कोई बेनिफिट नहीं है।
नहीं तो दिखाने को तो मैं भी बहुत कुछ दिखा सकता हूँ जो मैंने अचीव किया। तो प्लीज़ इस चीज़ को समझो, ये चीज़ें दिखाना ज़रूरी था क्योंकि आप लोग मुझ पर फिर बिलीव नहीं करोगे कि इसकी rank 1 आई नहीं है, ये क्यों दिखा रहा है। तो ये वाली बातें हो जाती है। तो कोशिश करो कि चीज़ों को समझो, ठीक है। मैं अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करने वाला हूँ जो मैंने अभी तक पिछले 8 साल में गेन किया है, तो प्लीज़ थोड़ा ध्यान से सुनना। और चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो देखो वहाँ बहुत सारी अपडेट और क्रिकेट न्यूज़ और जो भी मैं अपनी फैंटेसी टिप्स है, फैंटेसी फाइनल टीम्स है स्मॉल लीग की, वो वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर करता हूँ। तो अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हो, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं है, ना अभी ना फ्यूचर ना बीच में कभी आपसे पैसा नहीं मांगा जाएगा। बस एक शर्त है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में जो लिंक है उसी से आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना है। कॉमन मिस्टेक्स क्या है जो आप जीएल टीम बनाते वक्त करते हो, जिसकी वजह से आपका उनचास से का उनचास आता है या तो आप उनचास के लिए भी तरस जाते हो। सबसे पहली मिस्टेक कि आप ना देखो परसेंटेज सिलेक्शन, कॉमन मिस्टेक ये है कि आप लोग सोचते नहीं हो टीम बनाने से पहले, जल्दीबाजी में सोचते हो कि यार जल्दी से टीम बना देता हूँ और उनचास में 1 करोड़ जीत जाऊँगा। लेकिन आपने एक चीज़ नोटिस करी, आपने उस टीम बनाने के पीछे टाइम कितना दिया। देखो हलवा नहीं है हर कुछ, लक पे डिपेंड हो गए, हलवा नहीं है जैसे मैंने बोला, उस पर टाइम देना पड़ता है। अगर आपने टाइम नहीं दिया तो लक पे डिपेंड होगा, यार आ जाएगी तो आ जाएगी, नहीं तो कोई बात नहीं, भगवान भरोसे। नहीं भाई, हाँ जानते हैं ग्रैंड लीग में लक लगता है, 70 से 80% लक की यूज़ होता है, लेकिन जो 20 से 30% बचा स्किल्स है, लॉजिक है, उसके ऊपर तो वर्क करो। अगर आप वहाँ वर्क नहीं करोगे मेरे भाई, तो क्यों आप इतना जो है गॉड से आ, मतलब एक्सपेक्टेशन लेके बैठे हो कि मेरी rank 1 आ जाएगी। तो ये चीज़ को समझो, ठीक है। परसेंटेज सिलेक्शन पे लोग टीम बना देते हैं बिना सोचे समझे। या फिर मैंने एक चीज़ और देखी, काफ़ी लोग कहते हैं यार लो सेलेक्टेड प्लेयर लो, ये जिताएगा आपको ग्रैंड लीग। यार नहीं, लो सेलेक्टेड प्लेयर जिताते हैं, लेकिन अगर आप सारे ही लो सेलेक्टेड प्लेयर ले लोगे या फिर ऐसा प्लेयर जिसका ना बैटिंग आ रहा है ना बॉलिंग आ रहा है हर मैच में, उसको लेके क्या फ़ायदा, क्या ही फ़ायदा, वो तो वेस्ट जाएगा। तो लो सिलेक्शन प्लेयर वाले जो प्लेयर हैं वो जिताते हैं, लेकिन आप लॉजिकली लो उनको। इस पिच पे उसका रिकॉर्ड अच्छा है, उसके बॉलिंग करने के चांसेस ज़्यादा है। जैसे कोई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, पार्ट टाइमर है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, तो सामने वाली टीम में मैक्सिमम लेफ्ट हैंडर है, पिच स्पिन के लिए भी अच्छी नहीं है, पार्ट टाइमर है तो बॉलिंग क्यों कराएगा वो। अगर वो पिच स्पिन के लिए अच्छी है और सामने राइट हैंडर ज़्यादा है और वो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, तो आप उसको लो, तब उस पिच पे उस पार्ट टाइमर के बॉलिंग करने के भी चांसेस ज़्यादा रहेंगे, परफॉर्म करने के भी चांसेस ज़्यादा रहेंगे, तब लो। तो ये चीज़ें लॉजिक पे आप लो सिलेक्शन लो, ऐसे नहीं कि जो मन किया यार इसका लो सिलेक्शन आज ले लिया, ये गलती है। दूसरी गलती, making team without logic. Without logic यानी कि आपने टीम बनाया, सोचा समझा नहीं, बस ले लिया किसी भी प्लेयर को, जो मन में आया वो कर लिया। नहीं भाई, अगर पैसे कमाने थोड़ा समय देना पड़ेगा। मैंने जैसे बोला ग्रैंड लीग हलवा नहीं है, आपको महीनों भर वेट करना पड़ेगा, लेकिन लॉजिक और स्किल्स को फॉलो करना पड़ेगा पेशेंसली। अगर आपने ये नहीं किया ना तो आपको लगेगा कि यार मैं मतलब आज rank 1 लेके आ जाऊंगा और मैं करोड़पति बन जाऊंगा। नहीं यार, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इस चीज़ को समझो, लॉजिक के बेस पे आप टीम बनाओगे तो आपके चांसेस बढ़ेंगे, ठीक है, चांसेस ग्रो होंगे कि आपकी rank 1 आ सकती है। तो लॉजिक कभी मत छोड़ो। लॉजिक क्या होता है, उसमें आपको पिच रिपोर्ट देखनी है, टीम की स्ट्रेंथ देखनी है, दोनों टीम के प्लेयर्स का स्टैट्स देखना है, करंट फॉर्म किसका कैसा है, कौन किस टाइप के पिच पे ज़्यादा अच्छा खेलता है, कौन किस टाइप के बॉलर के अगेंस्ट ज़्यादा अच्छा खेलता है, ज़्यादा बुरा खेलता है। प्लेयर्स की स्ट्रेंथ और वीकनेस जब तक आपको पता नहीं रहेगी पिच के अकॉर्डिंग, आप तुक्के पे ही टीम बना रहे हो। लॉजिक के साथ चलो, ये सारी चीज़ें आपको पता रहेगी, टीम स्ट्रेंथ पता रहेगी तो आपको पता रहेगा कौन सी टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है, तो उस टीम के जीतने के चांसेस के फेवर में ज़्यादा टीम बनाओ, ज़्यादा कॉम्बिनेशन बनाओ, तो आपके चांसेस बढ़ेंगे जीतने के। ये चीज़ें होती हैं, लॉजिक में आती हैं। अगर आप ये लॉजिक फॉलो नहीं करोगे तो फिर टोटली लक पे डिपेंड हो, फिर तो छोड़ ही दो, क्योंकि जब आपने कोई एफर्ट ही नहीं किया उस पैसों के लिए तो आप क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं उतना जीतूंगा। सीधी सी बात है, समझना पड़ेगा। Making wrong captain vice captain, काफ़ी लोग क्या करते हैं, आज सब इसको कैप्टन बना रहे हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो स्पिनर के लिए अच्छा विकेट है, जैसे अभी शारजाह पे मैचेज हो रहे थे राशिद खान, तो वहाँ पे राशिद खान की फिरकी चलती है और आयरलैंड की टीम ऐसी जो नहीं खेल पाती स्पिनर्स को अच्छा, तो वहाँ पे राशिद खान को कैप्टन बनाना है। लेकिन लोग क्या करते हैं, रशीद खान को आज मैं कैप्टन नहीं बनाऊंगा क्योंकि सब बना रहे हैं, वो फ्लॉप होगा, तो वो भाई 99.999% चांसेस है कि वो चलेगा, लेकिन आप उसको कैप्टन नहीं बना रहे हो। तो ये वाली चीज़ है कि making wrong captain vice captain, आप लोग तुक्के में कुछ भी कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाओ। सिलेक्शन परसेंटेज के बेस पे कैप्टन वाइस कैप्टन कभी चेंज मत करो। लॉजिक देखो, लॉजिक क्या कह रहा है उसके अकॉर्डिंग अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन चूज करो वाइजली। चौथा पॉइंट है हमारा taking too much unnecessary risk. लोग क्या करते हैं ना, अननेसेसरी रिस्क लेते हैं। आज ये प्लेयर को कोई नहीं ले रहा, मैं इस प्लेयर को लूंगा। क्यों लेंगे? लॉजिक आपने देखा नहीं, पढ़ा लिखा है नहीं कुछ उस प्लेयर के बारे में, तो आप क्यों लेंगे, ठीक है। तो अननेसेसरी रिस्क कभी मत लो। ये सिर्फ वही चीज़ें हैं कि फिर आप लक पे ज़्यादा डिपेंड कर रहे हो। टेक योर टाइम, लक पे डिपेंड मत करो, ठीक है। अपना टाइम लो टीम बनाने के पीछे, एटलीस्ट एक घंटा तो दो। मैं हर मैच की वीडियो बनाता हूँ, ठीक है, उसमें pitch report, team strength, player की करंट फॉर्म, प्लेयर की स्ट्रेंथ वीकनेस, सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करता हूँ। वो देख लो, 15 से 16 मिनट की वीडियोज़ होती है, आप देख लोगे। आप अपना टीम 45 बनाने में, टीम बनाने में टाइम दो, ठीक है। जब आप टाइम दोगे थोड़ा सा तभी तो आप अच्छा कर पाओगे ना, ये चीज़ें ध्यान रखो। लेकिन टू मच इन्वेस्टमेंट कभी मत करो सिंगल मैच में, क्योंकि लोग क्या करते हैं ना, अब हार हार के फ्रस्ट्रेट हो गए, अब क्या करेंगे, एक ही मैच में सारा इन्वेस्टमेंट कर देंगे। उससे क्या होगा कि देखो ये चीज़ें ना कभी भी आपको जो है पैसा नहीं वॉन करवाएगी या फिर आपको पैसा नहीं कमवाएगी। ये चीज़ें हमेशा ही हमें गड्ढे में ढकेलती है, तो इस चीज़ से दूर रहना है। कभी भी सिंगल मैच में पूरा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। जैसे मैं आपको एग्जांपल के लिए बताता हूँ, आईपीएल 2024 कल से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो आप एक बजट बना लो, बजट बना लो कि अब मान लो एक हफ्ते, एक महीने में हमें 40 मैच कवर करने एक महीने में, ठीक है, क्योंकि डबल हेडर भी होते हैं। तो 40 मैच के पर मैच का बजट बना लो कि एक मैच में आपको 1000 रुपये इन्वेस्ट करने हैं, और वो बजट ऐसा इन्वेस्ट बनाओ कि आप लोग अगर वो मनी हार भी जाओ तो आपके पर्सनल लाइफ पे कोई इफेक्ट ना पड़े। वो मनी ऐसा होना चाहिए। नहीं तो भाई काफ़ी लोग ना सब कुछ लगा देते हैं, बोरो कर लेते हैं मनी, यार वो चीज़ें ना कभी भी आपको पॉजिटिविटी में नहीं लेके जाएगी। तो प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है मेरी कि ये चीज़ से दूर रहा करो, मनी वही इन्वेस्ट करो जो आपके पर्सनल लाइफ पे इफेक्ट ना डाले। ये मेन पॉइंट है, क्योंकि अगर आप पॉजिटिव ही नहीं रहोगे तो टीम क्या बना पाओगे। तो कभी भी, और हाँ, हार हार के थक गए तो एक मैच में सिंगल इन्वेस्ट ना करो। देखो ग्रैंड लीग जीतने के लिए ना पेशेंस बहुत ज़रूरी है।
आप पूरे दो महीने में से देखो हर मैच में इक्वल इन्वेस्टमेंट करो और ग्रैंड लीग ज्वाइन करो, प्लस आप लोग फॉलो करो अपनी स्किल्स, लक पे डिपेंड रखो क्योंकि लक बहुत ज़रूरी है ग्रैंड लीग में। जिस दिन लक अच्छा रहेगा आपकी रैंक अच्छी आएगी, ठीक है। या फिर इतना तो मतलब कुछ टीम्स देखो ऐसी भी मैं अभी बताऊंगा, कुछ होती है सेफ कैटेगरी की टीम, कुछ होती है ज़्यादा रिस्की टीम। तो सब बनाओगे तो एटलीस्ट आपका इन्वेस्टमेंट वापस आ जाएगा, लॉस में तो आप नहीं रहोगे, ये चीज़ आप ध्यान रखो। अगर आप स्किल्स को फॉलो कर रहे हो ना तो लॉस में तो आप नहीं रहोगे, एटलीस्ट जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो वापस आ जाएगा। तो ये चीज़ें मस्ट फॉलो करने वाली होती है जो नहीं करते हैं लोग, और फिर कहते हैं मैं बहुत हार गया। तो अगर आप चीज़ें फॉलो ही नहीं करोगे तो आप अननेसेसरी मतलब अपने आप मुसीबत बुला रहे हो, ठीक है। तो अब हमने देखी हम गलतियाँ क्या कर रहे हैं, वो गलती नहीं करनी है। अब हम लोग क्या देखेंगे, common concept of creating GL teams, ताकि हम अपने जो भी हम गलतियां कर रहे हैं उसको इम्प्रूव कर पाए। अब कैसे इंप्रूव करना है, देखो ये चार कॉमन कॉन्सेप्ट है। एक S L plus differential, one sided and differential, according to pitch, unexpected. अब इसमें कैसे टीम बनानी है वो देखते हैं। पहले हम देखेंगे S L plus differential. S L plus differential क्या होता है, in this we have to take maximum S L players, यानी स्मॉल लीग के प्लेयर्स, यानी सेफ प्लेयर्स, ठीक है। सेफ प्लेयर्स सात से आठ हमने सेफ प्लेयर्स ले लिया, दो तीन प्लेयर हमने डिफरेंशियल ले लिया, यानी जिस पे हमें रिस्क लेना है पिच के अकॉर्डिंग, टीम स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग, कौन सी टीम पहले बॉलिंग कर रही है, कौन सी टीम बाद में बॉलिंग कर रही है। प्लस हमें रोटेशन करना है कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है, या फिर हमें रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन लेके चलना है और सेफ टीम, या फिर रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन और सेफ टीम। तो ये चीज़ों का वाइस वर्सा करना है। इस पर आप लोग को जो है पाँच से छः कॉम्बिनेशन बनाने हर मैच में, ठीक है। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल के लिए समझाता हूँ, तो जैसे मान लो कि ये दो टीम्स है, ठीक है। अब ये टीम्स में ना, जैसे ये वाली टीम जो टीम बी है इसके साठ परसेंट जीतने के चांसेस है और ये जो है ये चालीस परसेंट जीतने के चांसेस रखती है। तो जो इस तरीके से हमें अगर टीम बनानी है तो हमें देखो जो चालीस जो साठ परसेंट जीतने के चांसेस रखेंगी, डेफिनेटली हमें उस टीम से थोड़े से छः प्लेयर्स लेने, थोड़े से ज़्यादा, और इनसे हम पाँच लेंगे। अब एस एल प्लस डिफरेंशियल वाला कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि मैक्सिमम हमें सेफ प्लेयर्स लेने हैं, तो मान लो इस टीम से हमने इनके ये दो बैटर ले लिए, एक ऑलराउंडर ले लिया, दो बॉलर ले लिए, पांच प्लेयर हमें सेफ इस टीम से ले लिए, चार प्लेयर जो है हम सेफ इस टीम से ले लेंगे। मान लो इनका ये वाला प्लेयर और एक ये ऑलराउंडर, एक ये ऑलराउंडर और एक ये बॉलर, चार प्लेयर हमने इस टीम से ले लिए। हमारे पास पाँच और चार नौ प्लेयर हो गए। अब हमें रिस्की प्लेयर्स लेना है। मान लो इनका प्लेयर थ्री जो परफॉर्म नहीं कर रहा है, लेकिन ये स्पिन को अच्छा खेलता है और ये पिच पे स्पिन चलने वाली, मतलब स्पिन पे स्पिन चलने वाली है कुल मिला के, तो ये स्पिन को अच्छा खेलता है और ये कुछ मैचेस से चला नहीं है, तो हम इस पर रिस्क ले लेंगे इस पिच पे। और मान लो ये प्लेयर है इनका एक प्लेयर नंबर नाइन जो स्पिन के साथ थोड़ी बल्लेबाजी भी कर लेता है और इस विकेट पे स्पिन चलने वाली है, तो आप इस स्पिनर्स को अपनी टीम में लोगे, स्पिनर को। तो ये दो रिस्की पिक हो गए, ग्यारह प्लेयर हो गए। अब हमें कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करना है, जो थोड़ा रन बनाता होगा। मान लो इनका ये ऑलराउंडर है, चूंकि इनकी टीम थोड़ी वीक है तो इनका बैटिंग बॉलिंग दोनों आने का चांस है, प्लस स्पिनर है तो बैटिंग भी आ जाएगा, प्लस ये आपको जो है गेंद गेंदबाजी से विकेट भी निकाल के देंगे, क्योंकि ये विकेट स्पिन के लिए अच्छा है। तो इनको हमने कैप्टन कर दिया, जबकि लोग इस टीम स्ट्रॉन्ग टीम में से सबको कैप्टन करेंगे, तो इनमें से हमने इनको कैप्टन कर दिया और इनके किसी ऑलराउंडर को, क्योंकि स्पिन के लिए अच्छा विकेट है तो बैटिंग बॉलिंग दोनों जो करेंगे डुअल रोल वाले, उनको वीसी करना है, तो उनको हम वीसी कर देंगे। तो ये हो गया एस एल प्लस डिफरेंशियल, यानी दो तीन प्लेयर पे रिस्क, पिच के अकॉर्डिंग कैप्टन वाइस कैप्टनसी पे रिस्क। ऐसे आप चार से पांच कॉम्बिनेशन बनाओ, थोड़ा रिस्क ले लेके, रिस्क ले लेके, ठीक है। मान लो इनका एक प्लेयर जो है बहुत अच्छा कर रहा है, लेकिन ये स्पिन का अच्छा खिलाड़ी नहीं है और इस विकेट पे स्पिन चलने वाले, तो इनको मिस कर दो इस मैच में, जबकि इन्होंने पिछले मैचेज में अच्छा किया। अगर ये रिस्क वर्क कर गया तो आपकी टीम बहुत आगे जाएगी। तो इस तरीके से आपको टीम बनानी है। ये एस एल प्लस डिफरेंशियल वाला हो गया, यानी मैक्सिमम हमें सेफ प्लेयर्स लेने। अब दूसरा कॉम्बि दूसरा हमारा आता है वन साइडेड या डिफरेंशियल। वन साइडेड में क्या है, जैसे मान लो ऑस्ट्रेलिया और बांग्लादेश का मैच है, तो आपको पता है ऑस्ट्रेलिया टीम कितनी स्ट्रांग है, वन साइडेड जीतने का चांसेस रखती है, चेस करेगी तो दस या नौ विकेट या आठ विकेट से जीत सकती है, है ना। और बांग्लादेश के प्लेयर्स थोड़े वीक है, तो हो सकता है उनकी टीम एक तरफा हार जाए। ये हो गया। तो एक तरफा अगर टीम हारेगी, मैं अभी आऊँगा यहाँ पे, एक तरफा अगर वो टीम हारेगी तो हमें क्या करना है, मान लो ये टीम ए ऑस्ट्रेलिया है, टीम बी बांग्लादेश है, ठीक है। तो टीम ए यानी इनके दो से ये तीन प्लेयर मान लो हमने टॉप ऑर्डर के ले लिया, अगर इनकी टीम चेज कर रही है तो, और इनके हमने यहाँ से ले लिए पांचों बॉलर, और इनके ऐसे प्लेयर्स लेंगे जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, ठीक है, या फिर ऐसा बॉलर जो डेथ में आ रहा है उसको लेंगे। तो इस तरीके से हमने इनके तीन प्लेयर ले लिए, इनके आठ प्लेयर ले लिए। तो अब ये बॉलर्स इनके जो पांच है वो मैक्सिमम विकेट लेंगे, ये तीनों चेस करके ख़त्म करेंगे, या फिर इनकी बल्लेबाजी आ भी रही है तो सिर्फ दो रन या चार रन बना रहे, वो इतना इंपैक्ट नहीं डालेगा। तो इस तरीके से हमें वन साइडेड टीम बनाना है। अब ये तो सभी कर लेंगे वन साइडेड वाला। हम जैसे मैंने बोला डिफरेंशियल, डिफरेंशियल क्या कर सकते हैं, जैसे मान लो ऑस्ट्रेलिया की टीम है, बांग्लादेश में मैच हो रहा है, बांग्लादेश की विकेट क्या होती है मोस्टली स्पिन के लिए थोड़ी सी अच्छी होती है, तो जो इनके फर्स्ट प्लेयर हैं वो स्पिन को अच्छा नहीं खेल रहे, लेकिन पिछले मैचेस में अच्छा किया। तो आप लोग क्या करोगे, यहाँ पर जैसे मेहदी हसन मिराज है, सामने लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है जो कि ऑफ स्पिन के अगेंस्ट स्ट्रगल करता है, मेहदी हसन मिराज ऑफ स्पिनर है, इनको आपने ले रखा है, तो ये पावर प्ले में आके इनका विकेट लेके जा रहे हैं, भले इनकी टीम चेस कर रही है, तो आप इनको मिस कर दो। सेम वही वाला वन साइडेड वाले कॉम्बिनेशन में ही एक प्लेयर को मिस कर दो, इनके पांच बॉलर ले लिया आपने और ये दो तीन चार वाले प्लेयर ले लिए और इनको मिस कर दिया, प्लस यहाँ पे मेहदी हसन मिराज आपने लिया हुआ है, इनके जो तीन प्लेयर आपने लिए वही, तो ये तीन प्लेयर और ये आठ प्लेयर, डिफरेंशियल क्या हो गया, एक प्लेयर को मिस कर दिया स्ट्रॉन्ग टीम में से जो चेजिंग में ओपन कर रहा है, तो अगर वो फ्लॉप हो गया आपकी टीम ही अच्छा करेगी। तो इस टाइप से भी आपको चार से पांच कॉम्बिनेशन बनाने हर मैच में लॉजिक वाइज, अगर पिच कह रही है तो ठीक है। तो ये हो गया डिफरेंशियल। तो यही चीज़ें मैंने लिखी है इंग्लिश में, आप देख सकते हो, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अकॉर्डिंग टू पिच। देखो इसमें तीन से चार कॉम्बिनेशन बना सकते हो।
तो देखो जो मैंने अभी आपको कैटेगरी बताई, जो मैंने अभी आपको दो कैटेगरी बताई है, जिसमें से ये दोनों कैटेगरी सेफ है। एस एल प्लस डिफरेंशियल वाली तो आपकी इन्वेस्टमेंट वापस लेके आएगी आएगी एटलीस्ट, तो आपका लॉस तो नहीं ही होगा, ये ध्यान रखना। ये आपका उनचास रुपये से उनचास रुपये तो एटलीस्ट लौटा ही देगी, ज़्यादा भी लौटा सकती है, तो लॉस तो नहीं होगा। इस वाले में अगर आप वन साइड मतलब टीम की स्ट्रेंथ अगर ऐसी है तो मैक्सिमम टीम ऐसे बना रहे हो तो आपका इसमें भी लॉस होने के चांस ज़्यादा कम है, क्योंकि अगर ऑस्ट्रेलिया बांग्लादेश का मैच और आपने ऑस्ट्रेलिया की टीम में ज़्यादा फेवर बनाया है, मतलब ऑस्ट्रेलिया के कॉम्बिनेशन के जीतने के चांसेस कॉम्बिनेशन है जो है ज़्यादा बनाया, तो आप इजीली विन कर लोगे, मतलब एटलीस्ट उतना पैसा तो आ जाएगा कि आपका लॉस ना हो। तो ये है जो आपका लॉस भी नहीं करवाएगी, समझ रहे हो। प्लस अकॉर्डिंग टू पिच, ये भी ऐसा एक है कि आपका लॉस कम हो, इसमें जीतने के चांसेस भले ना रहे लेकिन लॉस कम हो। अकॉर्डिंग टू पिच तीन से चार कॉम्बिनेशन बनाओ अगर पिच अच्छी है। मान लो जैसे पर्थ की पिच है, वो पेसर्स के लिए काफ़ी अच्छी रहती है, मतलब पेसर्स बहुत अच्छा करते हैं, ठीक है, दोनों तरफ स्विंग होती है गेंद वहाँ पे। तो अगर वहाँ पे जैसे मान लो कि आ, कोई ओपन करने वाला खिलाड़ी जैसे गायकवाड़ है, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, वो कभी जाएंगे तो जाएंगे, और सामने है क्रिस वोक्स, पैट कमिंस जैसे बॉलर्स, जो क्रिस वोक्स अपनी दोनों तरफ गेंदें लहराते हैं, ठीक है, बहुत माहिर है, वहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ फंसेंगे, उनके आउट होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, तो आप उनको ड्रॉप करो, ठीक है। अकॉर्डिंग टू पिच, भले वो इन्फॉर्म हो लेकिन अकॉर्डिंग टू पिच आप उनको ड्रॉप करो। तो ऐसे तीन से चार कॉम्बिनेशन आप बना लो पिच को देखते हुए, अकॉर्डिंग टू पिच, ठीक है, पिच किस तरीके से बिहेव कर रही है। या फिर कुछ मान लो दुबई का ऐसा पिच रहता है जहाँ पे चेजिंग करने वाली टीम ज़्यादा प्रेफर करती है ड्यू टू ड्यू, वहाँ पे ड्यू फैक्टर आता है, तो वहाँ पर जो चेजिंग करने वाली टीम है मैक्सिमम टाइम विन करती है। तो जो चेजिंग करने वाली टीम है, भले ही जैसे मान लो इंडिया और श्रीलंका का मैच है, तो श्रीलंका की टीम चेज कर रही है, तो उनके चेजिंग के प्लेयर्स जो टॉप ऑर्डर के बैटर है उनको आप लेके जा सकते हो, और एक कुछ टीम्स ऐसे बना सकते हो जो कि श्रीलंका जीत जाए और चेजिंग करते हुए। तो इस तरीके से आपको तीन से चार कॉम्बिनेशन बनाने हैं पिच बिहेवियर के अकॉर्डिंग, ठीक है। आप ज़्यादा भी कर सकते हो, मैंने बस इसलिए बताया कि आप एक मैच में बीस से टीम ज़्यादा ना बनाओ, बीस टीम तो एटलीस्ट बनाओ बनाओ। अनएक्सपेक्टेड, अब ये आ जाता है अनएक्सपेक्टेड, ये बहुत लॉस कराता है, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है बहुत लॉस कराता है या फिर बहुत तगड़ा विन कराता है। अब ये क्या है अनएक्सपेक्टेड, यानी हमें वो सोचना है जो सबके विपरीत हो। कैसे? लो स्कोरिंग गेम, मान लो पिच बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग है, जैसे इंडिया का चिन्ना स्वामी स्टेडियम, बहुत रन्स बनते हैं, लेकिन वहाँ पर कोई अनएक्सपेक्टेड गेम हो गया और लो स्कोरिंग गेम हो गया और आपने इस फेवर पे तीन से चार कॉम्बिनेशन बनाए हैं, ठीक है, तो क्या होगा, आपकी वो टीम आगे बढ़ने के चांसेस रखेगी। मान लो कोई लो स्कोरिंग पिच है जहाँ पर रन्स बनना थोड़ा मुश्किल रहता है, ठीक है, वैसी पिच है जैसे मान लो ढाका की पिच है, उस पर थोड़ा रन्स बनाना मुश्किल रहता है, तो वहाँ पे आप क्या करोगे, हाई स्कोरिंग एक दो तीन टीम, ये ना रिस्की होती है क्योंकि चांसेस ज़्यादा है कि कम स्कोर बने, लेकिन आपने हाई स्कोरिंग समझ के टीम बनाई। इसमें आप लोग क्या करोगे, ऐसे प्लेयर्स लोगे जो बल्लेबाजी विकेट पे ज़्यादा अच्छा खेलते हो। गलती से अगर पिच हाई स्कोरिंग हो गया तो जो आपने बल्लेबाज लिए अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, इसमें आपको बल्लेबाज को और जो है मतलब या जो बल्ले के साथ साथ गेंदबाजी करते हैं टॉप ऑर्डर में आते हैं उनको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, और इसमें आप लोग बॉलर्स या ऑलराउंडर पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो।
तो ये चीज़ें थोड़ा अनएक्सपेक्टेड होती है, थोड़ा लॉस ज़्यादा करवाने के चांसेस रखती है, लेकिन अगर मान लो ये ऐसी चीज़ें हो गई ना तो आप जीतोगे भी उसी उसी तेज़ी से। Plus reverse of team strength, मान लो जैसे मैंने अभी आपको बताया पीछे कि ऑस्ट्रेलिया और बांग्लादेश का मैच है, तो ऑस्ट्रेलिया के जीतने के चांसेस ज़्यादा है, बांग्लादेश के हारने के चांसेस मतलब ज़्यादा है। लेकिन मान लो कि बांग्लादेश की टीम जीत गई, ऑस्ट्रेलिया की टीम हार गई, हो सकता है 10 में से 9 बार बांग्लादेश ऑस्ट्रेलिया जीत जाए, लेकिन एक बार अगर बांग्लादेश जीती तो उसमें आपका टीम परफॉर्म कर जाएगा। तो रिवर्स ऑफ टीम स्ट्रेंथ, ठीक है। फिर आप बांग्लादेश के फेवर में टीम मत बनाओ, वन साइडेड जीतते हुए मत दिखाओ, स्ट्रगल करते हुए ही जीत रही है, 5 से 6 विकेट उनके भी गिर रहे हैं लेकिन चेस कर ले रही है, तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन को देखते हुए टीम बनाओ। उसके बाद पिच रिपोर्ट रिवर्सल कर दो। पिच रिपोर्ट में आया है कि यहाँ पे आज रन्स बनेंगे, लेकिन आप कह दो नहीं भाई ये हिस्टोरिकली जो पिच है वो ऐसी है कि यहाँ पे रन्स नहीं बनते, स्लोनेस रहती है विकेट पे, तो आप उस वे उस मतलब उस वे में टीम बनाओ, उस डायरेक्शन में टीम बनाओ कि पिच पे रन्स नहीं बनेंगे। और अगर पिच रिपोर्ट में आया है कि यहाँ पे रन्स बनना थोड़ा मुश्किल है लेकिन वहाँ हिस्टोरिकली रन्स बनते, तो आप वहाँ पे ऐसी टीम बनाओ कि वहाँ पे रन्स बनते हुए दिखाओ वो टीम में। टॉप ऑर्डर के बैटर ले लो, और डेथ बॉलर्स ले लो, और मिडल ओवर्स के बॉलर मत लो, या फिर ले भी रहे हो तो ऐसे जो मिडल ओवर में विकेट निकालने के चांसेस रखते हैं वैसे बॉलर्स लो। तो आप लोग का थोड़ा कम चांसेस आएगा इसमें जीतने का, लेकिन जीतोगे तो बहुत आगे जाओगे। क्यों? क्योंकि ये चीज़ें बहुत कम होती है, लेकिन अगर होती हैं तो मतलब छप्पर फाड़ के फिर मिलेगा आपको। तो ये चीज़ें ध्यान रखो, खुद का एक्सपीरियंस मैं बोल रहा हूँ कि ऐसी चीज़ें होती हैं, कम होती है लेकिन होती है। तो इसलिए मैंने बोला कि इसमें ना आप लोगों का हो सकता है एक तरफा लॉस हो जाए या फिर आप बहुत अच्छा जीतो। तो ये कंडीशन ये थोड़ा इसमें हो सकता है आपकी एंट्री भी वापस ना आए, तो इस पर थोड़ा कम कॉम्बिनेशन बनाया करो, 20 में से 3-4 कॉम्बिनेशन इनके ऊपर, सबके ऊपर एक एक कॉम्बिनेशन बना लो, बात खत्म, ठीक है। तो ये अप्लाई करो। उसके बाद देखो जैसे मैंने आपको चीज़ें बताई आ, कि ये चीज़ें ना आपको धीरे धीरे सिखाएंगी, आप एक दिन में इसका रिजल्ट नहीं पाओगे। इसका जो रिजल्ट है आपको 3 से 4 महीने 6 महीने भी रुकना पड़ेगा। तो आप उतना बजट बनाओ, तब देखो आप रिजल्ट अच्छा करोगे। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपका लॉस होगा, नहीं होगा। अगर आपने जो ये फॉलो करी है ना सारी चीज़ें, तो एटलीस्ट आपका इन्वेस्टमेंट तो वापस आएगा। और इस पूरे आईपीएल मैं यही करने वाला हूँ। और एक चीज़ और ध्यान रहे कि ये आईपीएल में हम लोग, हमारा जो फैंटेसी चैनल है, हर एक मैच का वीडियो मिलेगा। इवन जो आईपीएल ख़त्म हो जाता है, छोटी छोटी लीग्स चलती हैं, जैसे एसोसिएट कंट्रीज़ के जो मैचेज होते हैं, उसमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमाने का, मिनी जीएल जीतने का हमारे पास मौका रहता है, क्योंकि वैसे मैचेस कोई खेलता ही नहीं है। तो वहाँ पे ज़्यादा चांसेस रहेगा। आईपीएल में तो लॉट्स ऑफ कंपटीशन रहेगा, क्योंकि सब जो क्रिकेट नहीं भी देखता है वो भी आईपीएल में आके ड्रीम इलेवन पे टीम बना लेता है, आज मैं 49 में 1 करोड़ जीतूंगा। वहाँ कंपटीशन में क्यों भागो? तो आईपीएल के बाद भी कुछ मैचेज ऐसे होते हैं जो हम कवर करते हैं, बड़े बड़े चैनल्स आपको दिखेगा नहीं कवर करते हैं, लेकिन हम कवर करते हैं और लॉजिकली कवर करते हैं, जिससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो कोशिश करो कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और फॉलो करो लॉन्ग टाइम तक, ठीक है, तभी आप अच्छा कर पाओगे। और ये जो सारी चीज़ें बताई है ना, देखो मेरे भाई, मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि दो महीने भी फॉलो करो, आपको खुद से रियलाइज़ होगा कि आपकी स्किल इंप्रूव हुई है और आप एटलीस्ट अपना लॉस तो नहीं कर रहे हो, आपका जो पैसा है वो वापस तो एटलीस्ट आ रहा है, आप लॉस में नहीं हो। ये चीज़ें ज़रूर ध्यान रखना। और होप करता हूँ कि आप लोग ग्रैंड लीग जीतो, और ग्रैंड लीग जीतोगे तो मुझे ज़रूर बताना ताकि मेरे को पता चले कि हाँ एटलीस्ट मेरे एफर्ट का आप लोग को फ़ायदा ज़रूर हो रहा है। बाकी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है। मिल जा मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।